Hello and welcome to MyNutritiousRecipes. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बोल में दो चम्मच ग्रेटेड लौकी लेंगे। जब भी हमें कुछ बनाना हो तो लौकी उसी टाइम पे ग्रेट करनी चाहिए, वरना वो काली पड़ जाती है। मैंने अभी इसे ग्रेट किया है। अब मैं उसमें डालूँगी बेसन दो चम्मच। दो चम्मच बेसन डालने के बाद में मैं उसमें डालूँगी अजवाइन का पाउडर, फिर डालेंगे नमक और थोड़ा सा जीरा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है बिना पिसा हुआ जीरा का। फिर हमें उसे मिक्स कर देना है। मिक्स करके देखना है, अगर लौकी में थोड़ा बहुत जूस बचा हुआ है तो फिर उससे पहले बेसन को मिक्स करना है। उसके बाद में हमें थोड़ा पानी डालना है और ऐसी कंसिस्टेंसी में अपना बैटर रेडी करना है। पानी थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा, वरना वो गीला हो जाएगा तो हमें फिर उसमें और बेसन डालना पड़ेगा। अब हम एक पैन को ग्रीस करेंगे ऑयल या घी से, फिर उसे हम उसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। ज़्यादा पतला या ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, थोड़े अच्छे से कंसिस्टेंसी रखेंगे, ऐसी मैंने जो बनाई है वैसी। तो ऐसा चीला बनेगा हमारा। इसमें आप चाहें तो हरी मिर्च डाल सकते हैं, पर मैं इसमें नहीं डालती हूँ क्योंकि मुझे ऐसे ही पसंद है। दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है हमें। फिर दूसरा चीला भी ऐसे ही रेडी करना है। काफ़ी अच्छा कलर आता है इससे। मैंने हल्दी भी नहीं डाली है क्योंकि ये देखना है कि इसमें कैसा कलर आता है। रायते में वैसे हल्दी की कोई ज़रूरत भी नहीं होती है। ये देखिए, दो टेबलस्पून बेसन और लौकी से हमारा इतना दो चीले बनते हैं बड़े-बड़े। हम इसे दोनों को सेक लेंगे, फिर थोड़ा सा ठंडा करके हमें इसे पीस करने हैं। पीस आप चाहें उस शेप में कर सकते हैं, मैं छोटे-छोटे पीस करती हूँ स्क्वायर शेप में। इस तरह से जब पीस हो जाए तब हमें एक बोल curd लेना है, उसे थोड़ा सा फेंट लिया है, चम्मच से भी फेंट सकते हैं आप। आप चाहें तो ज़्यादा दूध दही भी ले सकते हैं। अब हम उसमें डालेंगे जीरा पाउडर। रायते में जीरा पाउडर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, भुना हुआ जीरा पाउडर है ये। अब डालेंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार ही डालिए, क्योंकि हमने पहले भी चीले में थोड़ा नमक डाला है तो आप देख के डालना। फिर हम तड़का पैन रेडी करेंगे। तड़के के बिना तो रायते का टेस्ट भी नहीं आता है। थोड़ा सा घी लेंगे, उसमें राई डालेंगे, लाल मिर्च का पाउडर और सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहें तो ग्रीन चिली से भी कर सकते हैं तड़का रेडी।
अगर तड़का पैन में थोड़ा सा मसाला बच जाता है तो मैं पानी डाल के उसे उसमें डाल देती हूँ। उससे क्या रायता भी अच्छा बन जाएगा और हमारा तड़का वेस्ट भी नहीं होगा। ये देखिए हमारा रायता रेडी है, बहुत टेस्टी है। Thanks for watching.